नमस्कार, Black Wheels में आपका फिर से स्वागत है। अभी फिलहाल ही में महिंद्रा ने अपने Xuv 4oo को इंट्रोड्यूस किया है, जो कि Nexon ev max का काफ़ी अच्छा कॉम्पिटिटर होगा। तो आज हम इन्हीं दोनों राइवल्स का कंपैरिजन करने वाले हैं कि इसमें आपको क्या चीज़ देखने को मिलता है। इसे हमने कुछ पॉइंट्स में डिवाइड किया, जैसे कि इसके डिज़ाइन लुक्स के बारे में बात करेंगे, उसके बाद battery power figure, charging time, safety और कुछ फीचर्स और इसके डायमेंशंस के बारे में। तो कुछ इतने पॉइंट्स में आगे वीडियो में हम बात करेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं Black Wheels के साथ। पहले इसके डिज़ाइन और लुक्स के बारे में बात कर लेते हैं। हालांकि जो डिज़ाइन और लुक्स है ये आपका अपना पर्सनल ओपिनियन होता है, हर किसी को अलग डिज़ाइन और अलग लुक्स पसंद आते हैं। लेकिन मुझे पर्सनली जो इसका एक्सटीरियर डिज़ाइन है या Xuv 4oo का पसंद आया, चाहे वो फ्रंट से हो और साइड और रियर, तो काफ़ी खूबसूरत बना दिया गया है। इसको देखने के बाद यह समझ आया कि जब Xuv 3oo का फेस लिफ्ट या न्यू वर्जन आएगा तो उसमें भी रियर को कुछ इस तरह से ही डिजाइन किया जाएगा, जो कि देखने में वाकई में काफ़ी खूबसूरत लगता है Xuv 3oo के मुकाबले। और यही Nexon ev max का इसका भी लुक काफ़ी लोगों को पसंद आता है, लेकिन मुझे personally exterior wise Xuv 4oo का लुक ज़्यादा पसंद आया। अगर इसके इंटीरियर की बात करें तो Xuv 4oo का इंटीरियर लगभग पूरी तरह से Xuv 3oo के जैसे ही दिया गया है, बस इसमें कुछ जो एम्बिएंट लाइट होता है उसके कलर को बस चेंज किया है, बाकी as it is Xuv 3oo की तरह ही लगता है, जो कि काफ़ी आउटडेटेड फील होता है। और यहीं दूसरी तरफ Nexon ev max का जो इंटीरियर है देखने में काफ़ी एडवांस लगता है। तो Xuv 4oo के मुकाबले Nexon ev max का इंटीरियर काफ़ी अच्छा लगता है। और इसके सेंटर कंसोल को देखें तो जो Nexon EV का जो सेंटर कंसोल है या Xuv 3oo के मुकाबले काफ़ी बेहतर लगता है। जो वायरलेस चार्जर इसमें दिया हुआ है उसमें आप काफ़ी अच्छे से मोबाइल को प्लेस कर सकते हैं। और इसमें इलेक्ट्रॉनिक पार्किंग ब्रेक देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छा लगता है। और Xuv 4oo में वही ओल्ड स्टाइल में ही सेंटर कंसोल दिया हुआ है और इसमें जो वायरलेस चार्जर है उसमें मोबाइल भी आप अच्छे से फिट नहीं कर सकते। तो प्रैक्टिकलिटी के मुकाबले में Nexon EV का जो कंसोल है वो काफ़ी बेहतर लगा Xuv 4oo के मुकाबले। और XUV में आपको गियर नॉब देखने को मिल जाता है, जो कि ऑटोमेटिक गियर बॉक्स में आता है कुछ उसी प्रकार से ही। और यह भी काफ़ी अच्छा स्टाइलिश डिज़ाइन किया हुआ है और नेक्सॉन में राउंड शेप में गियर नॉब मिल जाएगा। और इसी में ही डिस्प्ले भी दिया हुआ है, जो कि आपको पार्किंग ड्राइविंग मोड कौन सा एक्टिवेट है वो वहां पर अच्छे से बताता है। और उसी के साइड में ही मोड्स के बटन भी दिए हुए हैं। इसमें आपको इको, सिटी और स्पोर्ट्स तीन मोड देखने को मिलता है। यही दूसरी तरफ जो XUV है इसमें फन, फास्ट और फियरलेस का मोड देखने को मिल जाएगा। तो मोड तो दोनों में सेम दिया हुआ है और इसका जो बटन है एसी के कंट्रोल के साइड में ही मिलेगा। रियर सीट भी दोनों का काफी कंफर्टेबल है और Xuv 4oo का जो रियर सीट है Xuv 3oo के मुकाबले उसमें आपको कंफर्ट लेवल थोड़ा सा कम देखने को मिलेगा, क्योंकि जो इसका फ्लोर है उसे Xuv 3oo के मुकाबले थोड़ा सा ऊंचा किया गया है, क्योंकि यहीं पर ही बैटरी को प्लेस किया हुआ है। लेकिन Xuv 4oo में आपको तीनों ही पैसेंजर के लिए हेडरेस्ट देखने को मिल जाएगा, जो कि Nexon EV में नहीं दिया हुआ है। और दोनों के जो एसी का परफॉर्मेंस है वो भी काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाएगा। और नेक्सॉन में रियर में आपको एसी वेंट्स देखने को भी मिल जाता है, उसके अलावा फ्रंट में वेंटिलेटर सीट मिल जाएगा। लेकिन X V four double O में ऐसा कुछ नहीं दिया हुआ है, एटलीस्ट इसमें रियर में एसी वेंट्स देना चाहिए था। अगर इसके बैटरी को देखें तो फोर डबल ओ में 39.4 किलोवाट का बैटरी देखने को मिल जाता है। और इस कार के स्ट्रक्चर को कुछ इस तरह से डिजाइन किया हुआ है कि अगर कुछ माइनर एक्सीडेंट या कुछ दुर्घटना हो जाता है उस कंडीशन में आपके बैटरी को नुकसान पहुंचने नहीं दिया जाएगा। जितना हो सके आपके बैटरी को सेफ रखने का कोशिश किया जाता है। तो यह एक अच्छी चीज़ है। और ये दूसरी तरफ Nexon EV में 40.5 किलोवाट का बैटरी देखने को मिल जाएगा, जो कि I P sixty seven rating के साथ में आता है। और इसका मोटर है, इसमें भी आपको I P sixty seven और डस्ट प्रूफ देखने को मिल जाएगा। उसके अलावा टाटा अपने बैटरी में 8 ईयर की वारंटी या फिर 1.6 लाख किलोमीटर की वारंटी देता है। और अभी महिंद्रा ने अपने बैटरी में ये सब वारंटी वगैरह रिवील नहीं किया है। उसके अलावा जो Nexon EV है, इस कार में आपको 3 ईयर या 1.25 लाख किलोमीटर की वारंटी मिल जाती है। और जो XUV है यह 150 PS का पावर प्रोड्यूस करता है और इसमें 310 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और अभी तक जितने XUV आए हैं उसको देख के आप समझ ही चुके हैं कि परफॉर्मेंस इसके डीएनए में ही है। और XUV zero to hundred kilometre per hour का स्पीड 9 सेकंड के अंदर ही अचीव कर लेता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और जितने भी ईवी व्हीकल होते हैं इनका परफॉर्मेंस अच्छा ही होता है। नेक्सॉन को देखें तो यह 143 PS का पावर और 250 न्यूटन मीटर टॉर्क प्रोड्यूस करता है। और यह भी 0 से 100 किलोमीटर पर आवर का स्पीड 9 सेकंड के अंदर में ही अचीव कर लेता है। और XUV में आपको जो टॉप स्पीड है यह नेक्सॉन के मुकाबले थोड़ा सा अधिक देखने को मिल जाएगा और XUV लगभग 160 किलोमीटर पर आवर का टॉप स्पीड अचीव कर सकता है। उसी के अलावा जो मोड दिए हुए हैं इसके अकॉर्डिंग इसका जो स्टीयरिंग है इसमें भी वेट में थोड़े बहुत चेंजेस देखने को मिल जाता है। जैसे कि आप फियरलेस मोड में चलाएंगे तो XUV का जो स्टीयरिंग है ये आपको थोड़े से हैवी फील होंगे, जो कि हाई स्पीड में काफ़ी कॉन्फिडेंस प्रोवाइड कराते हैं। और चार्जिंग टाइम में भी लगभग सेम ही दिया हुआ है, थोड़ा सा बस अंतर देखने को मिल जाता है। अगर आप XUV को अपने घर पर 16 एम्पियर के स्विच से चार्ज करेंगे तो यह लगभग 13 घंटे में चार्ज हो जाएगा। नेक्सॉन है यह 16 घंटे का टाइम लेता है। और अगर 7.2 किलोवाट के एसी फास्ट चार्जर से अगर इसे चार्ज करेंगे तो दोनों ही कार 6.5 आवर में 0 टू 100 चार्ज हो जाता है, ऐसा कंपनी ने क्लेम किया है। और जो 50 किलोवाट का डीसी फास्ट चार्जिंग आता है इसमें 0 टू 80 परसेंट होने में XUV को 50 मिनट का टाइम लगता है। यहीं दूसरी तरफ सेम चार्जर से 0 टू 80 होने में नेक्सॉन को 56 मिनट का टाइम लगता है।
है। और अगर इसके सेफ्टी की बात करें तो दोनों ही कार Compect suv में काफ़ी भरोसेमंद कार है। दोनों ही कार ने सेफ्टी रेटिंग में फाइव स्टार स्कोर किया हुआ है। तो ज़ाहिर सी बात है कि इसमें आपको सेफ्टी में कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ देखने को नहीं मिलेगा। और इसके सेफ्टी फीचर्स की बात करें तो इसमें A B S plus E B D, A S P with roll over mediation, traction control और ऑल व्हील डिस्क ब्रेक्स, ये सब चीज़ देखने को मिल जाता है। तो सेफ्टी वाइज दोनों ही कार सेम परफॉर्म करते हैं। और इसमें जो रिजनरेटिव ब्रेकिंग फीचर आते हैं उसके बारे में बात करें तो नेक्सॉन में आपको फोर लेवल रिजनरेशन मोड देखने को मिल जाता है। मतलब आप अपने ड्राइविंग सिचुएशन या फिर आप ढलान में चढ़ रहे हैं या उतर रहे हैं या आप हिली एरिया में हैं या हिली एरिया से उतर रहे हैं, उस कंडीशन के हिसाब से आप जो रीजनरेशन मोड है उसको चार लेवल तक अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। आप जितने अधिक पर सेट करेंगे उतने अच्छे से रीजनरेशन सिस्टम का यूज करके बैटरी को चार्ज करेगा। और यहीं दूसरी तरफ XUV में आपको केवल सिंगल लेवल रीजनरेशन ब्रेकिंग देखने को मिल जाता है। तो इस मामले में नेक्सॉन काफी बेहतर साबित होता है, जिस वजह से कहीं ना कहीं जो इसका ड्राइविंग रेंज है ये थोड़ा बहुत बढ़ जाएगा। और इस प्रकार के जो ईवी व्हीकल्स होते हैं या स्पेशली सिटी वगैरह में चलाने के लिए काफी सही होते हैं। ये हाईवे पर रेंज के हिसाब से उतना अच्छा परफॉर्म नहीं करते हैं। तो अगर आपको ज्यादातर सिटी में ही यूज करना है तो आपको ईवी के साथ जाना चाहिए। XUV में two zero five by sixty five section के 16 इंच एलॉय व्हील के साथ में रिम देखने को मिल जाएगा। और Nexon EV में two fifteen by sixty section के 16 इंच के एलॉय व्हील के साथ में व्हील देखने को मिल जाता है। और नेक्सॉन का जो टायर प्रोफाइल है वो XUV के मुकाबले थोड़े से लो प्रोफाइल दिया हुआ है, जो कि हाई स्पीड के लिए काफी सही होता है। और दोनों के बूट स्पेस का बात करें तो अब Xuv 4oo में आपको 378 लीटर का बूट स्पेस देखने को मिल जाता है, जो कि Nexon EV से 28 लीटर अधिक है। और XUV का लेंथ 207 एम एम अधिक दिया हुआ है और विड्थ भी 20 एम एम अधिक देखने को मिल जाता है और हाइट भी 18 एम एम अधिक दिया हुआ है और व्हील बेस भी आपको 102 एम एम का ज़्यादा देखने को मिल जाएगा। तो ग्राउंड क्लियरेंस लगभग दोनों में सेम ही देखने को मिलेगा। तो ओवरऑल डायमेंशन के मामले में जो XUV है यह नेक्सॉन के मुकाबले थोड़ा बेहतर है। और XUV में आपको हाई प्रोफाइल टायर देने के वजह से जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो लगभग 190 के आसपास ही देखने को मिल जाएगा। और अगर प्राइसिंग की बात करें तो नेक्सॉन का जो एक्स शोरूम प्राइस है यह 18.34 से 19.84 लाख तक जाता है। और यही दूसरी तरफ महिंद्रा ने अपना प्राइस अभी तक नहीं बताया है, लेकिन हमेशा से महिंद्रा काफ़ी अच्छा इफेक्टिव प्राइस के साथ में ही अपने प्रोडक्ट को लॉन्च करता है। तो हम उम्मीद कर सकते हैं कि इसका भी प्राइस इसी के आसपास में ही होगा। तो इतना कुछ डिफरेंस और कॉमन चीज़ देखने को मिलता है आपको XUV 4oo और Nexon ev max में। तो आपको इन दोनों कार में लुक्स के मामले में कौन सा कार है जो ज़्यादा पसंद आता है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और क्या आप ईवी लेने का सोच रहे हैं उसे भी आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो चलिए आते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।